हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर हम आ गए हैं आपका फेवरेट शो लेके, जिसका नाम है Social List. शो फेवरेट हो ना हो ऐसे कहते रहना चाहिए। चार दिन कहेंगे तो आपको भी डाउट होने लगेगा कि ये कहीं सही में तो मेरा फेवरेट शो नहीं है। खैर आगे बढ़ते हैं, करते हैं बात आज के शो में क्या है खास। RJ Malishka ने अब क्या किया कि जनता रिवर्स सेक्सिज्म चिल्ला पड़ी। शॉपकीपर ने बेघर महिला को लात मारी, जवान ने बचाया। वीडियो का सच क्या है? Jan Ashirwad Yatra में घोड़े को भाजपा के रंग से रंग दिया, फोटो वायरल। और पिक ऑफ द डे में करेंगे बात अफगानिस्तान की पहली महिला ग्रेफिटी आर्टिस्ट की। लेकिन उस सबसे पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार। वायरल है वीडियोज और तस्वीरें, क्या ही अनदेखा अनजाना सा पगला सा दीवाना सा नजारा था, देखा ना सोचा ना जाना था इस मामला है। पुणे के नाना पेठ इलाके की बात बताई गई। ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने एक बाइक उठा ली, माने वैसे नहीं उठाई, नो पार्किंग में खड़ी थी तो उठा ली। अब हुआ ये कि बाइक को बाइक वाले के साथ उठा लिया। ट्रैफिक वाले कह रहे हैं कि हम उठा रहे थे तो ये जानबूझ के बाइक वाले आके इस पर बैठ गए। बाइक वाले का कहना है कि हमने बाइक नहीं खड़ी की थी, हम तो बस दो मिनट के लिए खुद खड़े थे। अब मामला वायरल है, जनता सब तरह की बातें कह रही है। बात करते हैं ट्विटर ट्रेंड्स की। ट्रेंड हुआ हैशटैग एयरटेल जियो लूट बंद करो, बीएसएनएल वाले दिन वापस कर दो जैसी बातें हुई। सवाल पूछे गए कि पैसा फोर जी का तो स्पीड टू जी की क्यों? पूछा गया पूरी दुनिया में महीना तीस दिन का होता है तो हमारे यहाँ अट्ठाईस दिन का क्यों? जनता फोर जी का डेटा बचने पर टू जी की स्पीड दे रहे हैं, ऐसे दावे और स्क्रीनशॉट भी चलाती हुई मिली। ट्विटर पर ट्रोल हो रहे हैं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं कि राष्ट्रपति, क्या फर्क पड़ता है, जो भी हूं बैठाया तो आर्मी नहीं है और क्या ही फर्क पड़ता है, हैं तो नाम भर के ही। तो पूर्व क्रिकेटर और पाकिस्तान के नाम भर के प्रधानमंत्री इमरान खान ने शेयर किया एक वीडियो जिसमें पुलिस वाले एक बंदे को ट्रेन के नीचे जाने से बचाता है। सुनने में तो किस्सा बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन कोई वाहवाही नहीं है क्योंकि ट्रेन एकदम ओवरलोडेड थी, लोग छत पर बैठ के यात्रा कर रहे थे, ऐसे में दुर्घटना तो होगी ही। तजिंदर पाल सिंह बग्गा लिखते मिले, एक ही ट्रेन होगी पाकिस्तान में भाईजान। किसी ने लिखा भाई कितना प्राउडली ये वीडियो अपलोड कर रहा है, अबे हालत तो देख ले ट्रेन की। लोगों ने कहा क्या ये सेल्फ गोल नहीं है, पुलिस वाला लोगों की सेवा कर रहा है उसको सलाम, लेकिन तुम क्या कर रहे हो चचा, रूफलेस डबल डेकर ट्रेन है क्या ये? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के दिन के और बड़े ट्रेंड्स की। RJ Malishka समय समय पर चर्चाओं में रहती हैं। बीएमसी की तो फेवरेट हैं, जब से मुंबई तुझे बीएमसी पर भरोसा नहीं किया वाला वीडियो बनाया था। हालांकि तब बीएमसी का कहना था कि हमारी नहीं मच्छरों की फेवरेट है, घर में मच्छर के लार्वा पाल रखे थे, भेजो नोटिस। खैर कुल जमा रेड एफएम की आरजे खबरों में रहती हैं, अभी खबरों में हैं क्योंकि रिवर्स सेक्सिज्म के आरोप लग रहे हैं। एक वीडियो उन्होंने डाला जिसमें वीडियो कॉल पर Neeraj Chopra से बात कर रही हैं, उड़े जब जब जुल्फें तेरी पर उनके आगे डांस कर रही हैं। एक और वीडियो में कहती नजर आ रही हैं कि मैं आपको पूरे इंडिया की ओर से Jaadu Ki Jhappi देना चाहती हूँ, चलेगा क्या? और नीरज नमस्ते ऐसे दूर से ही टाइप से बातें कह रहे हैं, शर्मा जाते हैं वो। इसी सब पर लोग कह रहे हैं कि किसी मेल एंकर ने किसी महिला एथलीट से ऐसी कोई बातें कही होती तो क्या का क्या ही हो गया होता।
ट्विटर पर उनका नाम ट्रेंड होते मिला हैशटैग malishka। इंस्टाग्राम पर लोगों ने लिखा, क्या आप प्लीज मेल प्लेयर्स को रोमांटिसाइज करना बंद कर देंगी, वो सेक्सुअल ऑब्जेक्ट से बढ़ के भी कुछ हैं। सटायर में लिखा गया, जिस तरह का हैरेसमेंट Neeraj Chopra को malishka से झेलना पड़ा, मैं शर्मिंदा हूं और डरा हुआ महसूस कर रहा हूं। अगर कल को मेरा बेटा बड़ा होकर नेशनल हीरो बना और वो उसके साथ भी ऐसा ही करें तो क्या मर्द वाकई सुरक्षित हैं? ये सोचकर ही मेरी रीढ़ की हड्डी में चिलकन दौड़ जाती है। लोगों ने नीरज की तारीफ की, कहा आप चेप अजनबी को कैसे सबक सिखाते हैं। जैसे Neeraj Chopra को गले लगने को वो कह रही थी और वो उन्हें दूर ही रखना चाह रहे थे, इसलिए दूर से ही नमस्ते कह दिया। मीम चले जिनमें कहा जा रहा था इसके पेट पर जेवलिन मारिए प्रभु। इंटरव्यू के पहले RJ malishka का डांस देखकर Neeraj Chopra अंदर ही अंदर क्या सोच रहे होंगे वो बताया गया। तारक मेहता का उल्टा चश्मा के मीम लगा के कहा गया ए बंद कर बंद कर। ट्विटर पर लोगों ने लिखा, सोचिए 40 साल का आदमी 23 साल की लड़की से बिना उसके कंसेंट के किस मांग रहा हो। अब टेबल टर्न कीजिए और आपको महसूस होगा कि malishka ने Neeraj Chopra के साथ जो किया वो कतई मजेदार नहीं था और जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लोगों ने कहा कि अगर malishka कोई पुरुष होती और खुद को महिला स्पोर्ट्स पर्सन पर ऐसे थ्रो कर रही होती तो मीटू हैंडल ये पक्का करते कि वो माफ़ी मांगें, उनकी नौकरी जाए और कहीं दूसरी जगह काम ना मिले। लेकिन औरतें एम्पावरमेंट और प्रोग्रेस के नाम पर कुछ भी करके निकल जाती हैं। कोई बोला ये छिछोरापन ऐसे ही चलता रहा तो Neeraj Chopra जल्द ही अपना मेडल वापस कर देंगे। महिलाओं ने लिखा कि Neeraj Chopra के साथ इंटरव्यू के नाम पर जैसे कुछ महिलाएं कर रही हैं वाकई में बहुत ही शर्मनाक है। उस बंदे ने अपनी काबिलियत के दम पर अपनी पहचान बनाई है, ना कि कम उम्र और स्मार्टनेस के कारण। आपको सबकी बातें हमने सुना दी। आप बताइए Neeraj Chopra के लगातार जैसे इंटरव्यूज आए हैं, जैसे सवाल उनसे पूछे गए हैं और जब अब जो हुआ उस पर आप क्या सोचते हैं? लोग सही कह रहे हैं या ओवर रिएक्ट कर रहे हैं? किसी भी प्लेयर को, वो चाहे लड़का हो या लड़की, उसके चर्चा में आते ही उसके लुक्स की बातें करते लोग, क्या ये सब आपको भी भौंडा लगता है? ये सब बताने के लिए खुला है हमारा कमेंट बॉक्स। सोशल मीडिया पर वायरल है एक वीडियो, आईएएस अविनाश सरन ने डाला। कुछ उसे 11 तारीख का असली सीसीटीवी फुटेज मान रहे हैं, कुछ उसको जन जागरूकता के लिए बनाई गई स्क्रिप्टेड क्लिप कह रहे हैं। और हमने कल आपको ब्लूटिक वाले आईएएस आईपीएसओ के वीडियो के लिए कुछ बताया था, तो अपने विवेक से काम ले। लेकिन क्लिप है बड़ा वायरल। नजर आता है कि एक दुकान के आगे सोई बेघर महिला को, एक बुजुर्ग महिला को एक दुकानदार लात मारकर जगाता है और उस पर पानी भी फेंकता है और भगाने लगता है। इतने में ही एक जवान आकर उसे रोकता है और महिला को पैसे देता है, उसके आंसू पोंछता है। जवान की जो भलमनसाहत उस वीडियो में दिखाई गई वो अब फेसबुक पर वायरल है। बेघर महिला से बदतमीजी करने वाले दुकानदार को जवान ने सिखाया सबक, वीडियो वायरल। ये है, ये कैप्शन लगाकर वीडियो खूब चल रहा है। लोगों ने कहा जो जवान देश की रक्षा करते हैं वो एक बुजुर्ग महिला की भी रक्षा करते हैं। वीडियो के स्क्रिप्टेड होने के अंदेशे पर भी लोगों ने कहा कि अगर स्क्रिप्टेड भी है तो भी बहुत शानदार है, इससे लोग अवेयर होंगे, गरीबों का भला होगा।
आपने घोड़ों का इस्तेमाल बहुत जगह पर होते देखा होगा, शादियों में, जुलूसों में, मस्ती के ऐड में, लेकिन पॉलिटिकल कामों में घोड़े का इस्तेमाल होते नहीं देखा होगा। नेताओं पर आरोप लगते हैं कि वो हर चीज़ को अपनी पार्टी के रंग में रंग लेना चाहते हैं। ऐसा सच में होता नजर आया। भाजपा वाले आजकल Jan Ashirwad Yatra निकाल रहे हैं। Indore में भी यही हो रहा था। ज्योतिरादित्य सिंधिया की Jan Ashirwad Yatra में स्वागत के चक्कर में भाजपा के पूर्व पार्षद, जिनका नाम बताया गया Ramdas Garg, उन्होंने घोड़े को किराए पर लिया और पार्टी के रंग से पेंट कर दिया, उस पर कमल बना दिया। फिर क्या था, पशु अधिकार वाली संस्थाएं एक्टिव हुई और Indore के संयोगितागंज इस थाने में आयोजकों के खिलाफ क्रूरता की शिकायत दर्ज हो गई है। अब तस्वीरें जो हैं वो सोशल मीडिया पर हर ओर नजर आ रही हैं। Social List में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज बात करेंगे अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान का नाम हर ओर चल रहा है, बात वहाँ की महिलाओं की भी बहुत हो रही है, उनकी हालत की भी खूब बात हो रही है। तालिबानी आतंकियों ने महिलाओं को काम करने देंगे या नहीं करने देंगे कि इस बात पर भी खूब बकवास की है। ऐसे में सवाल है कि इतने सालों में धीरे-धीरे जिन महिलाओं ने अपना काम जमाया था उनका क्या होगा। इंस्टाग्राम पर नजर आया ऐसा ही एक अकाउंट, इसे सुझाया है हमारे इंस्टाग्राम वाले साथी प्रशांत ने, जिनका कागजों में नाम प्रशांत है। इस अकाउंट का नाम है शमसिया हसनी, पहली अफगान महिला ग्रेफिटी और स्ट्रीट आर्टिस्ट इनको कहा जाता है। इनके हैंडल पर इनका काम देखने को मिलता है और तालिबान के कब्जे के बाद इनका विषय भी तालिबान के साए में महिलाएं है। बाकी आज के Social List में इतना ही। शो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब हमारी मुलाकात होगी सीधे सोमवार को। सोमवार को हम मिलेंगे, तब तक के लिए वीकेंड एंजॉय कीजिए। हम चले, टाटा।